Munawar Faruqui एक फेमस स्टैंड अप कॉमेडियन तो हैं, लेकिन उनके शो अक्सर विवादों में रहते हैं। उनका धर्म पर कॉमेडी करना कई लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाता है। मुनव्वर पर आरोप लगते रहे हैं कि वो धर्म और राजनीति को लेकर हंसी ठहाके की सीमा पार कर जाते हैं और उनका यही तंज कभी-कभी उन पर भारी पड़ जाता है। वो अक्सर इन मुद्दों पर खुलकर बात करते नजर आते हैं। इसकी वजह से उनके शोज पर बुरा असर पड़ता है। बैंगलोर के बाद अब मुनव्वर फारूकी का दिल्ली में होने वाला शो भी रद्द कर दिया गया है। अट्ठाईस अगस्त को दिल्ली में मुनव्वर फारूकी का शो होने वाला था, जिसे दिल्ली पुलिस की लाइसेंसिंग ब्रांच ने परमिशन देने से इनकार कर दिया है। विश्व हिंदू परिषद ने दिल्ली पुलिस को पत्र लिखकर शो कैंसिल करने की मांग की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट पुलिस को लाइसेंसिंग ब्रांच से एक रिपोर्ट भेजी गई थी, जिसके मुताबिक मुनव्वर के शो की वजह से इलाके में सांप्रदायिक शांति भंग हो सकती है, जिसमें लिखा था कि मुनव्वर के शो की वजह से इलाके में सांप्रदायिक शांति भंग हो सकती है। मुनव्वर फारूकी का शो सेंट्रल दिल्ली के केदारनाथ साहनी ऑडिटोरियम में अट्ठाईस अगस्त को होना था। लोकल पुलिस ने शो की रिक्वेस्ट लाइसेंस ब्रांच को भेजी थी, लेकिन लाइसेंसिंग ब्रांच ने शो करने की इजाज़त देने से इनकार कर दिया। पच्चीस अगस्त को विश्व हिंदू परिषद दिल्ली के अध्यक्ष सुरेंद्र कुमार गुप्ता ने पुलिस आयुक्त को एक पत्र भेजकर आरोप लगाया था कि फारूकी ने अपने शो में हिंदू देवताओं का मजाक उड़ाया और उन्हें हैदराबाद में हुए धार्मिक उन्माद के लिए दोषी ठहराया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने छब्बीस अगस्त की सुबह सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के वरिष्ठ अधिकारियों से मुलाकात की और कमला मार्केट थाने में शिकायत दर्ज कराई थी। इन सभी विरोधों को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने हिंसा भड़क जाने का डर जताया था और इसके चलते मुनव्वर के शो को कैंसिल कर दिया गया।
V K News, राष्ट्र के नाम।